Hello friends, welcome back to my channel. So आज हम करने वाले हैं इनकम टैक्स का चैप्टर नंबर 29 का जो फर्स्ट टॉपिक आपका बनता है, जहां से आपको जो है 15 मार्क्स का क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, General Principles of Imposing Penalties. So start करते हैं। सबसे पहले तो बात आती है कि पेनल्टी का मतलब क्या होता है। लाइक like, जो भी आपके ऊपर एक्स्ट्रा चार्जेस वगैरह, इंटरेस्ट वगैरह लिए जाते हैं, अगर जो है असेसी कौन होता है, असेसी वो पर्सन होता है जिसको इनकम टैक्स पे करना होता है, राइट, जिस ठीक है। अगर असेसी जो है वो जो भी हमारे लॉ में, जो भी हमारे इनकम टैक्स एक्ट में रूल रेगुलेशन बनाए गए हैं उनको फॉलो नहीं करता, असेसी उनको फॉलो नहीं करता जो भी प्रोविजंस लॉ एक्ट में बनाए गए हैं, तो उसके ऊपर लग जाते एक्स्ट्रा चार्जेस, एक्स्ट्रा इंटरेस्ट वगैरह उसको पे करना पड़ता है, और उसी को हम क्या कहते हैं, पेनल्टी कहते हैं, राइट। तो जनरल प्रिंसिपल्स इसके क्या होते हैं। फर्स्ट हमारा डिस्क्रिशनरी पावर। इसमें क्या है कि पेनल्टी आप किसी पे भी इम्पोज कर दो जाके कि हाँ भाई चल तेरे एक्स्ट्रा चार्जेस है तू ये पे कर, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। हमें जो है वैलिड प्रूफ देना पड़ेगा, वैलिड रीज़न देना पड़ेगा कि जो है कि हम इसके ऊपर पेनल्टी क्यों लगा रहे हैं। हमें जो है अपने रीज़न को जस्टिफाई करना पड़ेगा। मतलब ऐसे नहीं है कि जो भी इनकम टैक्स अथॉरिटी है वो ऐसे ही किसी के ऊपर चार्जेस वगैरह लगा देगी, ऐसे ही जो है उसको बोल देगी कि भाई हाँ तू ये इस चीज़ में जो है तेरे ऊपर एक्स्ट्रा चार्जेस है तू ये पे कर हमें। नहीं, हम पेनल्टी ऐसे ही किसी पे इम्पोज नहीं कर सकते। इनकम टैक्स अथॉरिटी है या कोई भी जो है असेसिंग ऑफिसर है, अगर किसी पे कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस ले रहा है तो उसको जो है पहले बताना पड़ेगा कि हाँ भाई तुम ये परफॉर्म करने में फेल हुए हो, इसका ये वैलिड रीज़न है, ये नहीं इलॉजिकली कुछ भी बोल दो, ठीक है, कि तुम जो भी पेनल्टी लगा रहे हो वो जस्टिफाई भी आपको करनी पड़ेगी। तो फर्स्ट पॉइंट तो हमारा यही कह रहा है कि जो असेसिंग अथॉरिटी है या फिर जो भी हमारी इनकम टैक्स अथॉरिटी है, असेसिंग ऑफिसर है, तो वो यहाँ पे एक रिस्पॉन्सिबल, एक गुड डिसीजन लेने के एबल होना चाहिए। सेकंड बात करते हैं क्वांटम ऑफ पेनल्टी। क्वांटम मतलब एक तरीके से as per the law on the date of default. ऐसे ही नहीं है कि आपके ऊपर जो पेनल्टी बन रही है टेन थाउजेंड की और आप वन लाख की लगा रहे हो, या टेन थाउजेंड की बन रही हो आप हंड्रेड रुपीज़ लगा रहे हो, तो ना आपने ज़्यादा लगानी ना कम लगानी। It can not be less than the prescribed minimum, ठीक है, कि जितनी जो है पेनल्टी आपको एक तरीके से प्रिस्क्राइब की गई है कि भाई आपने इससे कम नहीं लगानी है, इससे ज़्यादा नहीं लगानी, जितना भी क्वांटम होगा पेनल्टी का, जितने भी चार्जेस आप किसी पे ले रहे हो तो वो एज पर the law आपको जो है वो लगाने हैं कि किस डेट से उसने डिफ़ॉल्ट करना स्टार्ट किया है, ठीक है, उस डेट के अकॉर्डिंग जो भी उसका लॉ के अकॉर्डिंग बनेगा, जितने भी चार्जेस आप उससे उतने ही चार्जेस लोगे।
फिर उसके बाद आएगा हमारे पास प्रोसीजर। प्रोसीजर में फर्स्ट है हमारा assessee must have been heard, मतलब कि हमने असेसी की बात सुननी है, रीजनेबल अपॉर्चुनिटी देनी है कि भाई हाँ तुमने जो है ये गलती करी, ये डिफ़ॉल्ट करा, इसका कोई वैलिड रीज़न है। अगर कोई वो वैलिड रीज़न बताता है तो हमें उसको सुनना है। जो है जो भी हमारी इनकम टैक्स अथॉरिटी है वो ऐसे ही Penalty इम्पोज नहीं कर सकती कि उसको जो है पहले अपॉर्चुनिटी दी ही नहीं, सीधा हमने जो उसके ऊपर Penalty लगा दी, तो वो Penalty जो है वो इनवैलिड मानी जाएगी, राइट। तो पहले हम अपने असेसी को जो भी जिसने भी डिफ़ॉल्ट किया पहले हम उसको एक तरीके से टाइम देंगे और उससे जो है बात सुनेंगे, उसकी जो भी वो कहना चाहता है उसका पॉइंट ऑफ व्यू हमने ज़रूर सुनना है कि वो अपने फेवर में कुछ कहना चाहता है कि नहीं कहना चाहता, राइट। तो पहले हमने उसको अपॉर्चुनिटी देनी है और उससे पूछना है कि उसने ऐसा क्यों किया। बी पार्ट में बताया गया कि अगर Penalty आपने टेन थाउजेंड से ज़्यादा लगाई है, किसने? इनकम टैक्स ऑफिसर ने। इनकम टैक्स ऑफिसर ने टेन थाउजेंड से ज़्यादा Penalty लगाई है तो पहले अप्रूवल लेनी पड़ेगी या तो असिस्टेंट कमिश्नर की या तो डिप्टी कमिश्नर की, इन दोनों में से जो है किसी से भी अप्रूवल लेनी पड़ेगी, पहले इनकी परमिशन लेनी पड़ेगी, उसके बाद आप Penalty चार्ज कर सकते हो। अगर इनकम टैक्स ऑफिसर ने Penalty लगाई है ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा रुपीज़ की तो फिर अप्रूवल लेनी पड़ेगी जॉइंट कमिश्नर की, ठीक है। तो ये था हमारा। फिर उसके बाद सी पार्ट आता है कि इनकम टैक्स अथॉरिटी जब Penalty लगा देगा तो उसकी जो है फोटोकॉपी उसने जो है असेसिंग ऑफिसर को भी सेंड करनी है। इसके बाद हमारा फोर्थ पॉइंट है Penalty under more than one section. एक तरीके से जैसे कि अगर पुलिस केस लगा लो, जैसे धाराएँ नहीं लगती, अलग अलग लगती है, अलग अलग सेक्शन की लगती है, लाइक किसी बंदे ने मर्डर भी करा है, चोरी भी करी है, तो उसके ऊपर अलग अलग केस चल रहे होते हैं सेम टाइम पे। तो ऐसे ही अगर सेम पर्सन अलग अलग तरीके के डिफ़ॉल्ट करता है, लाइक उसने टैक्स इवेजन भी किया, टैक्स चोरी भी की है, उसने इनकम भी गलत दिखाई है, उसने कोई और फ्रॉड भी करा है एक तरीके सा, मतलब जो हमारे इनकम टैक्स के रूल रेगुलेशन बनाए हैं उसने एक से ज़्यादा रूल को तोड़ा है, ठीक है। तो उसने सीधे मान लो टू और मोर देन टू सेक्शन जो है वो अनफॉलो करे हैं तो उनमें जो है उसका डिफ़ॉल्ट पाया गया है, तो सेम टाइम पे उस पर जो है सारे सेक्शन के जो है Penalty चार्ज की जा सकती है। If a person commits a fault और he commits so many faults under various section of the act, कि एक्ट के अंदर जितने सेक्शन है उसमें जो है ये <clears throat> बहुत सारे जो है फॉल्ट्स करता है, राइट। तो उस केस में जो है Penalty में भी impose under more than one section at a time. तो सेम टाइम पे हो सकता है लाइक उसने एक सेक्शन नहीं फॉलो करा तो उसकी उसके ऊपर Penalty लगी टेन थाउजेंड रुपीज़ की, एक और सेक्शन उसने जो है नहीं फॉलो किया, तो फर्स्ट वाले में लगी थी टेन थाउजेंड की और दूसरे के अकॉर्डिंग मान लो उस पर लगी ट्वेंटी थाउजेंड की Penalty, तो सेम टाइम पे उसको जो है ये दोनों पे करनी पड़ेगी, तो, तो उसको टोटल अमाउंट जो है वो थर्टी थाउजेंड पे करनी पड़ेगी, राइट। तो यहाँ पे ये बात कह रहे हैं। तो ये चार General Principles थे जो हमारे इसके अंदर हमने स्टडी किए। सो, इससे नेक्स्ट वाली वीडियो में जो हम पढ़ेंगे items of penalties. So guys thank you so much for watching this video. Please like share and subscribe. Income tax का जो मैं आपको पूरा सिलेबस करवा रही हूँ, Income Tax की प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। सारे ही ऐसे नोट्स के थ्रू ईजी लैंग्वेज में करवा रही हूँ, तो आप वो चेकआउट कर सकते हो। आपको जो आपका सारा सिलेबस वहाँ से ईजिली कवर हो जाएगा और ऐसे ही आप यहाँ से देख देख के अपने नोट्स भी बना सकते हो। So bye bye, take care, have a good day.